राम राम दोस्तों, गाड़ी लेते टाइम कई बार लोग नई गाड़ी की तरफ ना जाकर पुरानी गाड़ी सर्च करते हैं। तो आज की वीडियो में कम बजट की ऐसी ही 10 सेकंड हैंड गाड़ियों की बात करेंगे जो इजीली एक से डेढ़ लाख में मिल जाती है और आपके सपनों को पूरा कर सकती है। तो चलिए तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर लेना। तो शुरुआत करते हैं Hyundai i10 गाड़ी से, जिसको 2017 में डिसकंटिन्यू किया गया था, लेकिन आज भी ये गाड़ी सेकंड हैंड मार्केट में राज कर रही है, जो फोर सिलेंडर इंजन के साथ काफी पावरफुल और माइलेज एफिशिएंट मानी गई है। इस गाड़ी का एक से डेढ़ लाख के अंदर 2011 से 2013 मॉडल इजीली मिल जाता है, वो भी सीएनजी के साथ। एंड कुछ टाइम चलाने के बाद भी आप इसे अच्छे प्राइस में रीसेल भी कर पाओगे, क्योंकि गाड़ी की आज भी अच्छी रीसेल वैल्यू देखी जाती है, जबकि गाड़ी की मेंटेनेंस कॉस्ट भी ज्यादा नहीं है। एक पॉकेट फ्रेंडली गाड़ी मानी जाती है। इसके बाद आती है शेवरले बीट, जो कि 2017 में डिसकंटिन्यू की जा चुकी है, जिस वजह से ये गाड़ी आपको एकदम रीजनेबल प्राइस में मिल जाती है। इस गाड़ी में मेंटेनेंस के अलावा कोई भी खर्चा नोटिस नहीं किया गया, जबकि माइलेज के हिसाब से भी एक बेस्ट गाड़ी है। इस गाड़ी का 2013 से 15 मॉडल इजीली एक से डेढ़ लाख में मिल जाता है, जो चलाने के हिसाब से बेस्ट है, लेकिन रीसेल वैल्यू बाकी गाड़ियों से थोड़ा कम देखने को मिलती है, बट दो चार साल चलाने के बाद वैसे ही पैसे वसूल हो जाते हैं और रीसेल भी हो ही जाती है, क्योंकि छोटी गाड़ियों को रीसेल करना आसान होता है। इसके बाद आती है अल्टो के टेन, जिसका फर्स्ट जनरेशन 2010 से 14 तक रहा है, जो कि लुक वाइज अल्टो से थोड़ा डिफरेंट गाड़ी रही है, जबकि इंजन और माइलेज वाइज तो अल्टो गाड़ी ही है। मतलब फ्रंट एंड रियर और इंटीरियर में कॉस्मेटिक्स चेंजेस के साथ अल्टो को अल्टो के टेन नाम दिया गया, जो खूब बिकी थी एंड आज भी अल्टो गाड़ी से ज्यादा अल्टो के टेन की डिमांड ज्यादा है। वहीं इस गाड़ी का 2011 से 14 मॉडल इजीली एक से डेढ़ लाख में मिल जाता है, जबकि इस गाड़ी की भी मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत ही कम देखी गई है एंड आज भी सेकंड हैंड मार्केट में बेस्ट रीसेल वैल्यू रखती है, जिसको एक से डेढ़ लाख के बजट की सबसे प्रीमियम गाड़ी बोला जाता है। इसके बाद आती है Hyundai Accent, जो कि Hyundai की तरफ से पहली एंट्री लेवल सेडान गाड़ी रही है, जिसको 2013 में डिसकंटिन्यू किया जा चुका है। लेकिन इस गाड़ी को एक पावरफुल पिकअप वाली गाड़ी बोला जाता है, जिसमें माइलेज बेशक कम मिलती हो, लेकिन आज आने वाली अच्छी अच्छी गाड़ियों को पीछे छोड़ देती है और केबिन स्पेस भी बेस्ट मिल जाता है। वहीं जिनको गुड लुकिंग सेडान गाड़ी लेनी हो, उनके लिए इस गाड़ी का 2012 से 13 मॉडल इजीली एक से डेढ़ लाख में मिल जाता है, जो एक लंबी गाड़ी रखने के सपनों को कम पैसे में पूरा करती है। इसके बाद आती है मारुति एस एक्स फोर, जो कि मारुति की एक लग्जरी सेडान गाड़ी रही है, जिसको 2014 में डिसकंटिन्यू किया जा चुका है। लेकिन ये एक कंफर्टेबल और माइलेज एफिशिएंट गाड़ी रही है, जिसमें मेंटेनेंस कॉस्ट भी ज्यादा नहीं थी, जिसको आज भी लेने के लिए देखा जाता है। जिनको अच्छी माइलेज के साथ गुड लुकिंग सेडान गाड़ी लेनी हो, उनके लिए इस गाड़ी का 2012 से 13 मॉडल इजीली एक से डेढ़ लाख में मिल जाता है, जो मारुति की लंबी गाड़ी रखने के सपनों को कम पैसे में पूरा करती है, जिसकी रीसेल वैल्यू भी अच्छी मिलती है। इसके बाद आती है मारुति वैगनार, जो कि सेकंड हैंड कार मार्केट की रानी है, जिसको लोग दूसरी गाड़ियों से ज्यादा पैसे देकर भी खरीदना पसंद करते हैं, जो अच्छी माइलेज के साथ भरपूर स्पेस ऑफर करती है, जिसमें बहुत कम मेंटेनेंस कॉस्ट होती है और एक पॉकेट फ्रेंडली गाड़ी है। जिनको अच्छी माइलेज के साथ गुड लुकिंग, स्पेशियस और एक ऊंची गाड़ी लेनी हो, उनके लिए इस गाड़ी का 2011 से 13 मॉडल, वो भी सीएनजी के साथ इजीली एक से डेढ़ लाख में मिल जाता है, जिसको कुछ साल चलाने के बाद सही पैसे में रीसेल भी कर सकते हैं, जिसकी रीसेल वैल्यू अच्छी मिलती है। इसके बाद आती है हुंडई सेंट्रो, जो कि सेकेंड हैंड कार मार्केट में वैगनार के बाद खरीदी जाती है, जो पावरफुल इंजन के साथ सीएनजी में अच्छा माइलेज निकाल देती है, जिस वजह से सेंट्रो गाड़ी को सिर्फ सीएनजी के साथ ही खरीदा जाता है और ये भी सेकेंड हैंड मार्केट में अच्छी रीसेल वैल्यू के साथ आती है, जिसका 2012 से 14 मॉडल वो भी सीएनजी के साथ इजीली एक से डेढ़ लाख में मिल जाता है, जो कम पैसों में एक पावरफुल गाड़ी आ जाती है, जिसका मेंटेनेंस भी कुछ खास नहीं है, मतलब इजी मेंटेन गाड़ी है। इसके बाद आती है मारुति अल्टो 800, जो कि सेकंड हैंड कार मार्केट में सबसे ज्यादा खरीदी जाने वाली गाड़ी है, जिसमें पेट्रोल इंजन से भी अच्छा माइलेज मिलता है और सीएनजी में भी, जिसके कंपैक्ट साइज की वजह से कम जगह में भी फिट बैठती है और चलाने में भी आसान है, जबकि पांच बंदों तक कंफर्टेबल सीटिंग भी मिल जाती है, जिस वजह से लोग इस गाड़ी को बिना किसी सलाह के भी खरीद लेते हैं, जिसका 2013 से 14 मॉडल पेट्रोल में इजीली एक से डेढ़ लाख में मिल जाता है एंड इस गाड़ी की सबसे बेस्ट रिसेल वैल्यू मिलती है, जिसको आधी रात को भी इस गाड़ी को रिसेल किया जा सकता है। इसके बाद आती है मारुति स्विफ्ट, जो कि सेकंड हैंड कार मार्केट की एवरग्रीन गाड़ी है, जो सिर्फ नाम से बिकने वाली गाड़ियों में से एक है, जिसमें कंफर्ट, माइलेज, पावर और अच्छी राइड क्वालिटी मिल जाती है, जबकि पांच बंदों तक आइडियल स्पेस भी ऑफर होता है, जिस वजह से लोग इस गाड़ी को बिना किसी से सोच विचार किए खरीदने को अग्री हो जाते हैं, जिसका 2010 से 11 मॉडल पेट्रोल में इजीली एक से डेढ़ लाख में मिल जाता है, जो कम पैसों में स्विफ्ट गाड़ी चलाने के शौक को पूरा करती है एंड इस गाड़ी की सबसे बेस्ट रीसेल वैल्यू भी मिल जाती है, जो आधी रात में भी बिक जाती है, जिसको इतने पैसों में खरीदने में कोई बुराई नहीं है। इसके बाद आती है मारुति रिट्स, जिसको 2016 में डिसकंटिन्यू किया जा चुका है, जो कि सेकंड हैंड कार मार्केट में स्विफ्ट से सस्ती मिलती है, लेकिन स्विफ्ट से किसी भी तरह से कम नहीं है, जिसमें भी कंफर्ट, माइलेज, पावर और स्विफ्ट से अच्छी राइड क्वालिटी मिल जाती है, जबकि केबिन स्पेस और ग्राउंड क्लियरेंस भी अच्छा मिलता है, जिसके चलते ये गाड़ी भी आपके लिए बेस्ट गाड़ियों में से एक होने वाली है, जिसका 2011 से 12 मॉडल पेट्रोल में इजीली एक से डेढ़ लाख में मिल जाता है, जो हर तरफ से आपके लिए अच्छी रहने वाली है। एंड इस गाड़ी की मेंटेनेंस कॉस्ट भी स्विफ्ट के जितनी ही मिलती है, सो हाई मेंटेनेंस कॉस्ट का वो भी डर नहीं है, जबकि स्विफ्ट गाड़ी के जैसे इस गाड़ी को भी किसी भी टाइम रीसेल किया जा सकता है। तो ये थी वो दस गाड़ियां जो एक से डेढ़ लाख के बजट की बेस्ट गाड़ियां हैं, जिनसे आपके गाड़ी चलाने के शौक भी पूरे हो जाते हैं और चार लोगों में आपकी इज्जत भी बनवा देती है। सो सेकेंड हैंड गाड़ियों की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स जरूर से करें। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में इंटरेस्टेड सी जानकारी के साथ। जय हिंद।